BJP के RLD से नजदीकी बढ़ाने और Uttar Pradesh में पांच सीटों की पेशकश की चर्चाओं के बीच Samajwadi Party की भी प्रतिक्रिया सामने आई है। सपा के मुख्य प्रवक्ता राजेंद्र चौधरी कहते हैं कि RLD की BJP के साथ गठबंधन की बातचीत चल रही है, इसकी जानकारी उन्हें नहीं है। RLD के साथ हमारा सात सीटों पर समझौता हो चुका है, उन्होंने भी इस पर सहमति जताई है। राज्यसभा में भी सपा ने Jayant Chaudhary को भेजा है। विपक्षी गठबंधन आईएनडीआईए की बैठकों में जयंत शामिल होते रहे हैं। ऐसे में सपा के साथ नाराजगी का तो कोई प्रश्न नहीं उठता है। बता दें कि विपक्षी गठबंधन आईएनडीआईए को प्रदेश में झटका लग सकता है। ये झटका उसके सहयोगी दल राष्ट्रीय लोकदल की ओर से मिल सकता है। ऐसे में RLD की भाजपा के साथ गठबंधन की चर्चाओं से Samajwadi Party खेमे में भी बेचैनी है। वहीं RLD का सपा से सात सीटों का गठबंधन उन्नीस जनवरी को हो चुका है। तो वहीं ऐसे में RLD की सपा से नाराजगी कैराना, बिजनौर और मुजफ्फरनगर सीट को लेकर है। इसमें सपा अपना प्रत्याशी और चुनाव चिन्ह रालोद का रखने की शर्त रखी है। ऐसे में बता दें कि RLD ने इस स्थिति में अपनी सीटें बढ़ाने की बात रखी है, तो वहीं भाजपा भी मिशन 80 को आगे बढ़ाने के लिए पश्चिम यूपी में रालोद के साथ गठबंधन करना चाहती है। एक दो दिनों में गठबंधन की घोषणा सार्वजनिक हो सकती है। खैर बता दें कि पश्चिम Uttar Pradesh की 12 सीटों पर RLD की खासा प्रभाव है। इसी कारण से आईएनडीआईए और एनडीए दोनों को RLD का साथ चाहिए। जिस गठबंधन में RLD रहेगा उसका पलड़ा यहाँ भारी हो जाएगा। मुरादाबाद मंडल की हारी हुई सीटों पर भी रालोद यानी RLD की अच्छी पैठ है। इस मंडल की हार भाजपा को सालती है। तो अभी के लिए इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारी और खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ इंडिया न्यूज़ पर। नमस्कार।